नमस्कार आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है आप नियूज एटी इन लिया देख रहे हैं और आपके साथ मैं हूं रुबिका लियाकत अगर मैं आपसे कहूं कि मैं दुनिया के सबसे बड़े रेस्क्यू और रिहाबिलिटेशन सेंटर में खड़ी हूं तो आपके जहन में क्या आएगा हो सकता है आप किसी डिवलप नेशन के बारे में सोचें शायद आपके जहन में अमेरिका आजाए या रशा आजाए लेकिन अगर मैं आपसे कहूं कि मैं हिंदुस्तान की बाद करे जहां पर दुनिया का सबसे बड़ा रेस्क्यू सेंटर है शेल्टर है नाम है उसका वंतारा और उस वंतारा के दिल में धड़कता है वो दिमाग वो चहरा जो आज हर किसी के जहन में समाया हुआ है मैं इस वक्त इन्वाइब करना चाहती हूं धीरुबाई अंबानी के पो सबसे पहले तो इस खुबसूरत प्रोजेक्ट के लिए आपको धेर सारी बधाया यह आपका पैशन है के प्रोफेशन है यह मेरा पैशन है और यह तो मेरा एक हमने यह पूरा यह सोच बचाया था बच्पन से ही माता जी ने मुझे सिखाया था हम जानवर का और अलग-अल मेरे घर में माता जी मेरे से पहले जब वो छोटे थे उन्होंने 20-25 कुत्तों को पाला था घर पे और मुम्मई के लिए वो तो बहुत बड़ी बात होती है 20-25 कुत्ते घर पे फ्लैट में रखना सांटा क्रूज में रहते थे वो उनके शादी से पहले और माता जी ने वो ही एक ऐसे चीज है जो आदमी को बहुत सारा पुनिया प्राफ्ट करा सकता है तो इस विचार से हमने ये काम पच्छपन से चालू पच्छपन में हमने डोमेस्टिकेटेड अनिमल जो पालतू जानवर है गाय, भैस, बकरी, मुर्गिया, खरगोष, सूर, सब से हमने च सो एकर में हमने उस समय एक लाख पालतू जानवर का चालू किया था, फिर हम सोचे जामनगर कैसे आना हुआ, मतलब आप कहा रहे हैं कर्जत में थे, मुंबई में सब कुछ आपके पास था, मा ने बचपन से एक एक पूरा बेज बना कर रखा था, आनन्त अबानी जामनग में दुनिया का सबसे बड़ा रिफाइनरी बना है, पिताजी ने उस अपना साकार की, दादाजी की, पिताजी ने यहां खुद जामनगर में दस से बारा साल रहकर यह रिफाइनरी बनाई, जो दुनिया का सबसे बड़ा रिफाइनरी है, अब यहां न्यू एनरजी का भी एक बहुत बड़ा कॉंपलेक्स बनने जा रहा है जानवरों के लिए इसके लिए सोचा माता जी ने मेरे माता जी ने जामनगर में हजार एकर पर एक जंगल खड़ा कर दिया आप तो एरपोर्ट से आये होगे तो आजू-बाजू में आपने देखा होगा कि पूरा बंजर ज बचपन से मेरा घर यही है मैं जितना मुंबई का हूँ इतना जामनगर का हूँ तो हम यह बसे तो माता जी ने तो यह पूरा एक टाउंशिप बना हमारे जो करमचारी है उनको रहने के लिए आप हम सबसे बड़ा बगीचा बी बनाइगा है। वो जो तस्वीर हमने देखी थी, कॉंडुलीजा ब्राइस के हाथ में एक बास्किट था, उसमें केसर के आम थे, और कहा गया था कि वो धीरूबाई अम्वानी के बाग से आये हैं, लेकिन अनन्त अम्वानी ने ये कब सोचा कि यहां पर, तो जब मेरे पापा हमें हमेशा ज एक ही समय, पापा हमें चुटिया में लेके जाते तो जंगल होता था, हम और कहां चुटी जाते ही नहीं थे, जंगल, तो हमें वाइड लाइफ सा बहुत प्रेम था, फिर जैसे-जैसे में बड़ा होते गया, और में समझता गया, मैंने सोचा कि वाइड लाइफ के लिए क मैं सोचा कि हमें कुछ करना चाहिए, भारत में रोड एक्सिदेंट से तेंदुआ गिर जाता है, रोड एक्सिदेंट से कभी-कभी टाइगर जो बाग है उसको चोट पूट जाती है, भालू जो रीच होता है उसे भी कभी-कभी बहुत दिकत में आ जाती, कभी अनिमिल सुन जिसे हम कहते हैं उसके लिए बहुत सारे लोग कम करते हैं, वाइर लाफ के लिए बहुत कम लोग है। ऐसलिए वाइड लाफ के लिए कच करने का था। तो जिब अनन्द अम्मानी के मन में ये विचार आया तो वो पहला शक्स कौन था जिसे आपने जाकर ये बताया कि मैं ऐसा कुछ करना चाहता हूं और उसका रियाक्शन क्या था? मम्मी थे, मम्मी को मैंने बताया, मम्मी ने पहले बाद कि इसलिए आपको टीम ज़रूर है, अकील आप नहीं कर सकते हो, तो आप एक टीम खड़ा करिए, पापा के पास गया, तो पापा ने बोला कि अगर करना है तो दुनिया का सबसे अच्छा करिए, करना है तो जो भी करन कि आपने तो पूरा घुमाई होगा, अभी तो मैं दुनिया का अच्छा बोले कि अभी तो आप खाली 10 या 35 फिसीदी ही खतम हुआ है, बहुत समय लगे है, और मुझे अपने दर्शकों को अगर अनन जी ये बात अगर मैंने नहीं बताई तो ये नाइसाफी होगी, पिछले साथ घंटे से अनन तंबानी हमारे साथ है, हम पूरे इलाके में घूम रहे हैं, इनफाक्ट अभी तो हमने अनन जी खुद बता रहे हैं कि 40% ही घूमा है, कितना बड़ा ये इलाका है, यहां कितने आप जानवर लेकर आए हैं, कितनों को बचा है आपने, अभी तक हमने य ही हजार एकर में है, बनाया है रेस्क्यू सेंटर, यहां का हॉस्पिटल जो है, इसमें 6 सर्जरी सेंटर है, इन-पेशेंट वार्ड है, आउट पेशेंट वार्ड है, MRI मशीन है, जो मेरे साब से इंडिया में एक ही है, CT स्कैन है, जानवरों के लिए, रोबोटिक सर्जरी मशीन है, लाब है, जिसमें 100 से ज्यादा वेग्नानिक काम करते हैं, और लाबरेटरी स्पेशलिस्ट भी यहां काम करते हैं, मतलब वो सुविधाएं ऐसी हैं कि आप, आप किसी शांदार, फाइव स्टार, जो जो हुमन बिंग्स के हॉस्पिटल होते हैं, वो भी कम पढ़ जाएंगे, मैं सच बता रही हूँ, इतनी शांदार यहां पर सुविधा है, लेकिन कितने जंगली जानवरों को आपने रेस्क्यू किया है, अब तक हमने यहां 25,000 से ज्यादा जंगली जानवरों को रेस्क्यू किया गया है, और हमें बहुत सारे जानवरों का ज्यान भी हम यहां से टीम्स पूरे भारत में, सब जगा भिजवाए, जूज में भिजवाए, फॉरिस्ट डपार्टमेंट का मदद की, उन्होंने भी बहुत सपोर्ट किया, अमें देश के हर एक फॉरिस्ट अधिकारी, उनके करमचारी से अधिकारी, सब का बहुत बहुत धन्यवा आपके उम्र के जो नौजवान है उनका पैशन उनका शौक वह बहुत अलेदा होता है मतलब किसी को कार रेसिंग पसंद है किसी को अलग अलग डेस्टिनेशन पर जाकर अपना अपना सब कुछ बसाना पसंद है आप जामनगर आगए मैं जामनगर में ही आप लोगों के साथ कुछ भी हो जाए दिन में 2 घंटा में जानवरों के लिए मैं काम करता हूं और यही सोचता हूं कि मैं कितने जानवर को दिन में बचा सकता हूं कि आज कितना का मैंने भला किया और मैं कितने भला कर सकता हूं और मेरे हम और कronum it घाधि भी जामनगर में कर रहे हैं और हम घर उलतर तक तो पूरी दुनिया को आप यहां पर इकष्छा कर रहे हैं और दारी जामनगर के हैं मेरे दारी जामनगर के रिवासी है और मैं शादी इसलिए कर रहा हूं क्योंकि उनका home college मुजरात के है महरास्ट ओवी यह तो प्री वैडिंग यह हो रहा है शादी तो मूमबर में होगा प्री वैडिंग यह हमारा घर है आपकी होने वाली धर्मपतनी कि इस प्रॉजक को किटना सराती meant कितना उनका और योगदान है वह क्या कहते हैं वह भी बोदे जानवर प्रीमी है और कभी भी या नहीं बूलती एकि आप कि इस पर लगा रहता हु काम के बाद करें इस पर लगा तो सथ साथ में मदद करतें एकर को जानर बिमार है तो हमारे जो वैद जो हमारे पशू वैद हैं उनसे बात करना कभी-कभी अगर में available नहीं रहता हूं में मह रहता हूं यहां तो वो खुद पशुवेद से बात कर लेते अन्हों हमारे जो ड्रॉस्ट के मैनेजर्स है कि अगा बात करके feedback लेते हैं और वो खुद कोई-खाती हैं जो मेरी सबसे बडी प्रेयरना रही है मम्मी ने भचपन से ही मुझे सिखाया और वो खुद मतलब मम्मी ने हमें जब कभूतर मांजा से कट जाते थे तो मम्मी जब हम छोटे थे, मम्मी उनको घर पे लाते थे, मम्मी पालते थे, उनका पॉसन करते थे, मम्मी ने घर पे एक बाज का बच्चा जब चोटा था गिर गया था जाड से, उसको भी बढ़ा किया और छोड़ा, मम्मी ने हमें नीचे घर पे हमारे बहुत बिल्ली होत हम सब बच्चे लोग में, मेरे भाई, मेरे बेंड सब दूद लेकर जाते थे, तो हमारा दुनिया ही जानवर, इसके लिए हमारे दुनिया में मस्त है, इसलिए हमें और कुछ करने का ज़रूरत नहीं है, और काम तो काम होता रहेगा, दुनिया चलती रहेगी, पर जानवर के लिए हम यह एक हमें प्रेरना मिलती है सब मम्मी से और सबसे कि हम जानवर के और काम करें यह तो आपको मैं भी भी बोला जब देखा यह तो खाली एक छोटी सी जहाकी है मतलब एक तो हमने आपने जो गजराज और देखिए साक्षात गनेश जी जो है उनकी मूर्ती आपने यहां पर स्थापत की हुई है सैकडो हाती जो है आपने रेस्क्यू किये हैं आप अलग-अलग इलाकों से रेस्क्यू करके वाइल कैट्स को भी लेकर आए हैं प्रदान मंत्री नरेंडर मोदी का भी प्रोजेक्ट टाईगर यहां मैं मांनता हूं कि उन्होंने एक बहुत बड़ी काम किया है कि चीता प्रोजेक्ट को सफल किया, प्रोजेक्ट लायन जो गीर में है, जो इद्दम दुडलब है, उनके कारण सफल, उन्होंने ये प्रोजेक्ट आगे बढ़ाया था, और हम सब उनसे प्रेरना लेता है, अगर हम उनका 0.5% भी जानवर के लिए करे, वो तो बहुत बड़ी सोच रखते है, हम भी जितना हमारे से खुशता है, हम जानवर के लिए करते हैं, और उनका उनका उनसे जो प्रेरना मिलती है, वो कुछ अलगी महसूस होता है, अलगी पावर आजाता है कि हम और कुछ करें, जब भी हम उनको टीवी पर सुनते कि प्रजेक्ट लाइन जब चीता है तो बहुत खुशी हो तब आपने रिलेट किया था इस बात से बिल्कुल यह थो हमारा एक सपना साकार हुए हमारे चीते जो भारत से चले गए थे जो भारत से एक्टम एक्स्टिंग्ट हो गए थे उनको वापिस लाना बहुत बड़ी बात है तो यह जो उनके किया यह एक बहुत काईले तारीफ बात है अनन्त अम्मानी का पैशन पूरे देश को समझ में आ गया है लेकिन इस पैशन को क्या और आप पढ़ देंगे और इसका कोई मुकाम है या जामनगर तक यह सीमित रहे हैं तो हम जामनगर में एक ऐसे केंदर बनाना चाहते है कि हम कपैसिटी बिल्डिंग यहां से करें हम यह से जितने भी हमारे वेद जो पशुवेद है उनको हम पूरे भारत में भेज़ें यहां सिखा कर कि भारत में ऐसे हमारा यह मकसद रहेगा एक भी अंछरी यह इंडेंजर जान्वर बिमारी से नम औरे कैप्टिविटी में और जितना हो सकते हुथous को मद करें कैपैसिटी बिलिंग करें करें भारत में देरसो से ज़्यादा च्ड़ियागर है हम उन सब को जितना हो सके अथा सेपोर्ट करना तो हम यह चाहते है कि जामनगर एक ऐसा फॉस्पिटल लाब अपने देखा ऐसे एक बने कि जहां होगा और रेस्क्यू सेंटर हॉस्पिटल जैसे आपको हमेशा बढ़ता रहागा जिससे जरूर होगी उस हिसाफ से हम बढ़ेगे और बचाव का कारियों में करेगे और जैसे वगवान हमें शक्ती देगे उस साफ से करेगे जो मन्जूर खुड़ा होगी मुझे पूरा यकीन है कि आप जो इंस्पायर हुए है अपनी मा से आप चाहेंगे कि ऐसे लाखों अनंत पैदा हों हिंदुस्तान में लेकिन उसके लिए आपको इंस्पायर करना भी जरूरी ह तो एक आम आदमी जो ये जानना चाहता है देखना चाहता है कि आपने किस तरीके की फैसली फैसलिटी बनाई है वो आ सकता है यहां जी बिलकुल अब हम जैसे जानवत पर सेटल हो जाए हमारा जूलोजिकल पाक खुलेगा हमारा होस्पिटल के लिए हम एक विजिटर गैल प्रेरना से भावक होकर कुछ जानवर के लिए करने जरूर बुलाएगे और हम ऐसे भी सोच रहे हैं कि हम कॉलेजेस और स्कूल के बच्चे के लिए एक एडुकेशन हब यहां तयार करें कि उनका विजिट करा है और इस पर काम चालू है और जल्दी ही जनता इसका लाब ले पाएगी हिंदुसान हमेशा से इस बाद पर फक्र करता है कि वसुदेव कुटूमकम के प्रिंसिपल में यकीन रखता है आपने जानवरों के लिए भी इनफाक्ट जामनगर को एक वसुदेव कुटूमकम का हब बना दिया है जी अगर यह कहूं मैं तो गलत नहीं होग श्री कृष्ण केहते थे हाती घोड़ा पाल की जै कनेया लाल की और श्री कृष्ण के सबसे प्यारे होते थे गाई हाती घोड़ा और हमारे हर एक देवता या देवी हर एक का वहन जानवर होता था हर एक का प्रिया भी जानवर होता है सरस्वती मोर पंक और मोर सरस्वती हमें सनातन से ये एक मुझे ये सीख मिली है कि हर एक जान एक है मनुश्य हो या पक्षी हो या एक जानवर हो या हत्ती हो कुछ कुछ एक है और सेवा करने का मौका बहुत कम लोगों को मिलता है तो मैं भगवान से बहुत धन्यवाद मांगता हूँ और भगवान का बहुत आभार हूँ कि भगवान ने मुझे ऐसे जानवरों का सेवा करने का मौका दी और ये तो मेरे लिए एक बहुत बड़ी खुश नसीब की बात है कि मुझे वगवान ने ये सेवा करने का मौपा दी और वो चीज आपकी आँखों में चमकती भी है आपकी बातों में जलकती भी है आप हमने देखा कि आप कैसे एक एक शक्स को यहां पर बनी चीजों को दिखा रहे थे आप इसी तरीके से निरंतर आगे बढ़ते रहे और ये जो सेवा भाव है ये जो आपने सेवा ले जानवरों के लिए खासकर वो जो हमेशा से बेडियों में रहे हैं उनको आजाद किया है उनको आगे बढ़ाया है उसके लिए आपको खूब सारी शुब कामना है और अपना ख्याल रखिएगा और उन तमाम जानवरों का जो हमेशा से परिशान रहे हैं बहुत बहुत धन्यवार बहुत बहुत धन्यवार